Hello student, I am Shravan Goswami, welcome to my channel. Student, आज हम लोग वान डे ग्राफ जनित्र को देखने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। ये स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता का लास्ट लेक्चर है, ठीक है, लास्ट वीडियो है। इसके बाद हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स को भी सॉल्व करेंगे। तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। देखिए स्टूडेंट, मैंने आप लोगों के लिए सिद्धांत, रचना और क्रिया विधि और चित्र सब कुछ समझाऊंगा। ऐसा कोई आप लोगों को समझाएगा नहीं, सभी लोग चित्र आप लोगों को दे देंगे, उसी से समझा देंगे, ठीक है। लेकिन मैं आप लोगों को लिखकर अच्छे से समझाऊंगा, आप लोग ऐसे ही बोर्ड एग्जाम में लिख देना, ठीक है। देखिए स्टूडेंट, वान डे ग्राफ जनित्र, देखिए पहले आप लोग समझिए, वान डे ग्राफ जनित्र की सहायता से कुछ मिलियन वोल्ट के उच्च विभव को उत्पन्न किया जा सकता है। स्टूडेंट, जो वान, वान डे ग्राफ जनित्र है, इससे हम लोग मिलियन, मिलियन वोल्ट के उच्च विभव को उत्पन्न कर सकते हैं। इस उच्च विभव से प्रबल वैद्युत क्षेत्र का प्रयोग आवेशित कण जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन आदि को त्वरित कर उनकी ऊर्जा में वृद्धि करने में किया जाता है। यानी कि जो आप लोगों को आवेशित कण है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन, इसको त्वरित कर उनकी ऊर्जा में वृद्धि करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। बहुत ही इजी है, आप लोग समझिए। वान डे ग्राफ जनित्र की सहायता से कुछ मिलियन वोल्ट के उच्च विभव को उत्पन्न किया जा सकता है। नोट कर लीजिए, ठीक है, नोट्स बनाइए। इस उच्च विभव से प्रबल वैद्युत क्षेत्र का प्रयोग आवेशित कणों जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन आदि को त्वरित कर उनकी ऊर्जा में वृद्धि किया जा सकता है। यानी कि जो आप लोगों के आवेशित कण हैं उनकी ऊर्जा में हम लोग इसकी सहायता से वृद्धि कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग इसके ऊपर डिटेल में लिख देना, ठीक है। तो आप लोग इसे लिखने के बाद आप लोगों को आना है सिद्धांत पर, ठीक है। तो सिद्धांत को समझने से पहले मैं आप लोगों को कुछ समझा दूंगा अभी चित्र में, ठीक है। तो आइए हम लोग समझते हैं सिद्धांत। किसी आवेशित चालक से वायु में वैद्युत विसर्जन उनके नुकीले सिरों से प्राथमिकता से होता है, ठीक है। इसमें जो आप लोगों का वैद्युत जनित्र है, इसमें एक नुकीला सिरा होता है इस टाइप से, ठीक है। ये जो नुकीला सिरा होता है, ठीक है। तो इसमें क्या कह रहा है, वैद्युत विसर्जन के नुकीले सिरों से प्राथमिकता से होता है। तो यहाँ जो होते हैं स्टूडेंट, यहाँ जो आप लोगों के यहाँ आवेश ज़्यादा होते हैं इनकी अपेक्षा, क्योंकि ये नुकीले हैं, ठीक है, तो यहाँ आप लोगों के ज़्यादा होंगे। तो इसी के द्वारा क्या होता है, नुकीले सिरों से प्राथमिकता से होता है क्या, आवेशित चालक, ठीक है, से वायु में वैद्युत विसर्जन, जो वैद्युत विसर्जन है, ठीक है, नुकीले सिरों द्वारा होता है। अब दूसरा समझिए, खोखले चालक का आवेश उसके बाहरी पृष्ठ पर विद्यमान होता है। खोखले चालक का आवेश, अगर कोई खोखला चालक है, ठीक है, चालक है उसका आवेश इसके बाहरी पृष्ठ पर विद्यमान होता है। अभी आप लोग समझ जाओगे, ठीक है। तो ये आप लोग सिद्धांत में दो लिख लेना, किसी भी खोखले चालक का आवेश उसके बाहरी पृष्ठ पर विद्यमान होता है, ठीक है, पहला। और ये दूसरा है, पहला आप लोग किसी आवेशित चालक से वायु में वैद्युत विसर्जन उनके नुकीले सिरों से प्राथमिकता से होता है। तो सिद्धांत समझ में आ गए होंगे। वान डे ग्राफ के कार्य करने का सिद्धांत केवल दो है, एक तो ये और दूसरा ये। तो खोखले चालक का आवेश उनके बाहरी पृष्ठ पर विद्यमान होता है। अगर कोई खोखला चालक है तो उनका आवेश जो होगा, चार्ज जो होगा, उनके बाहरी पृष्ठ पर विद्यमान होगा। तो ये है आप लोगों का सिद्धांत वान डे ग्राफ जनित्र का, ठीक है स्टूडेंट। तो अब हम आप लोगों को चित्र समझाएंगे और रचना इनका समझाएंगे कि चित्र में जो रचना लिखना पड़ता है। पहले आप लोग चित्र समझ लीजिए, ठीक है। मैंने कुछ लिया नहीं है स्टूडेंट, मैंने एक धातु का बड़ा गोला, ये जो है धातु का एक गोला है जिसको मैंने एस नाम दिया है, ठीक है। तो एक धातु का बड़ा गोला, मैंने एक धातु का बड़ा गोला लिया है जिसे ए वी, ए और वी विद्युत रोधी या अचालक, ठीक है, से बंधे हुए हैं। अचालक से ये दोनों से बंधे हुए हैं। क्या ये जो आप लोगों का एक धातु का गोला है, ठीक है। और इसमें मैंने किया क्या है स्टूडेंट, एक रबड़ अथवा सिल्क की सिरेहीन, इसमें सिरेहीन है, ठीक है, सिरेहीन बेल्ट है। ये जो है आप लोगों का एक क्या है, रबड़ सिल्क, जो आप लोगों का सिल्क सिरेहीन बेल्ट है, इसमें कोई सिरा नहीं है, सिरेहीन बेल्ट है, ठीक है। तो ये मैंने लिया है दो घिरनियाँ, जो आप लोगों की दो घिरनी है, ठीक है, P1 व P2 एक वैद्युत मोटर की सहायता से चलाई जाती हैं। दो घिरनियाँ हैं, दो घिरनियाँ आप लोगों की कौन कौन सी हैं, आइए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ स्टूडेंट। ये आप लोगों की दो घिरनियाँ हैं, ये P1, इसे नाम दे दीजिए आप P1 और इसे P2, ठीक है। ये आप लोगों की दोनों घिरनियाँ हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों की दो घिरनियां हैं जो एक वैद्युत मोटर की सहायता से हैं। ये देखिए वैद्युत मोटर की सहायता से चल रही हैं, ठीक है, वैद्युत मोटर की सहायता से चलाई जाती हैं। ये एक वैद्युत मोटर है, क्या है स्टूडेंट, एक वैद्युत मोटर है, ठीक है। तो अब मैं आप लोगों को चित्र तो समझ में आ गया होगा। मैंने क्या लिया है, एक धातु का गोला लिया है जो एस नाम दिया है, ठीक है, और दो अचालक ए और बी से बांध दिया है, यानी कि सधा है, ठीक है, मतलब सधा है, ठीक है। और इसमें दो घिरनियाँ P1 और P2 हैं जिसे विद्युत मोटर से चलाया जाता है, ठीक है। निचला कंघा, ये आप लोगों का कंघा है, ये देखिए इस टाइप से नुकीली सिरे, मैंने अभी बताया था पहले, इस नुकीला सिरा पे ज़्यादा होता है, ठीक है। C1, ठीक है, अति उच्च विभव वाले स्रोत DC, ये आप लोगों का DC है, ठीक है, ये DC से धन टर्मिनलों से जुड़ा है, ये धन टर्मिनल से जुड़ा है। और C2 जो है, C2 ये आप लोगों का C2 है, ठीक है, खोखले गोले के S के आंतरिक पृष्ठ से जुड़ा हुआ है स्टूडेंट। ये खोखला गोला जो है नहीं, ये खोखला गोला इसके आंतरिक पृष्ठ, सॉरी ये आप लोगों का खोखला गोला है, ठीक है, ये जो गोला है इसके आंतरिक पृष्ठ से ये जुड़ा हुआ है और ये इसके काफ़ी नज़दीक है, जो ये आप लोगों की पट्टी है इसके काफ़ी नज़दीक है। तो मैं आप लोगों को इसकी रचना बता देता हूँ, ठीक है, मैं तो, तो अभी आप लोगों को चित्र ही समझाया है। देखिए इसमें एक धातु का बड़ा गोला एस वन दो अचालक स्तंभों ए ओ बी से सधा हुआ है। इसमें मैंने एक धातु का अचालक गोला लिया है, ये जो आप लोगों को रेड कलर का दिख रहा है, ठीक है। तो ये आप लोगों का एस मैंने नाम दिया है, या एस वन भी आप लोग कह सकते हैं, ठीक है। और ये दो स्तंभ ए और बी से जुड़े हुए हैं, जो अचालक हैं, विद्युत रोधी हैं, इसमें विद्युत प्रवाहित नहीं होते हैं, ठीक है। और देखिए तथा इसमें एक रबड़ अथवा सिल्क की सिरेहीन बेल्ट है। ये जो आप लोगों का रबड़ का या ये देखिए ब्लैक का है, ठीक है, ब्लैक कलर, देखिए सिरेहीन बेल्ट है, रबड़ अथवा सिल्क की सिरेहीन बेल्ट है। दो घिरनियाँ पी वन, दो घिरनी है पी वन और पी टू, ठीक है, द्वारा एक वैद्युत मोटर की सहायता से चलाई जाती हैं। ये एक, ये देखिए वैद्युत मोटर है, इसकी सहायता से इन घिरनियों को हम लोग चलाते हैं। जब इसको हम लोग स्टार्ट करेंगे तो ये ऐसे ऐसे नाचेंगी, ठीक है। अभी आप लोगों को क्रिया विधि में समझाऊंगा। निचला, ठीक है, निचला कंघा सी वन अति उच्च विभव वाले स्रोत डीसी से के धन टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। ये सी वन कंघा है, ठीक है, सी वन कंघा जो है डीसी के धन टर्मिनल से जुड़ा हुआ है, डीसी के धन टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। अब देखिए सी टू खोखले गोले एस के आंतरिक पृष्ठ से जुड़ा हुआ है। सी टू जो कंघा है वो खोखले गोले, ये खोखला गोला एस के आंतरिक पृष्ठ से जुड़ा हुआ है। अब कार्य विधि आप लोग समझोगे तब आप लोगों को समझ में आने वाला है। रचना तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। अब हम लोग क्रिया विधि समझेंगे। क्रिया विधि अगर समझ में आ गया तो आप लोगों का ये जो है वान डे ग्राफ जनित्र कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए देखते हैं क्रिया विधि। स्टूडेंट क्रिया विधि क्या है? चालक सी वन को जब उच्च विभव देते हैं, जो कंघा सी वन है उसे जब हम लोग उच्च विभव देते हैं, ठीक है, मैं आप लोगों को चित्र आप लोगों का उस तरफ बना हुआ है, अभी मैं आप लोगों को समझाऊंगा। चालक सी वन को जब उच्च विभव देते हैं तो इसके कारण धन आवेश उत्पन्न होता है। तो इसके कारण जो आप लोगों का धन आवेश उत्पन्न होता है, चालक सी वन तथा धनावेश के बीच प्रतिकर्षण बल लगता है। चालक सी वन तथा धनावेश के बीच प्रतिकर्षण बल लगता है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को अभी समझा दूंगा बहुत ही अच्छे से। रबड़ या सिल्क की डोरी से आवेश सी टू तक जाता है। स्टूडेंट रबड़ और या सिल्क जी, सिल्क की जो डोरी थी, डोरी, ठीक है, डोरी से आवेश सी टू तक जाता है, जो आवेश है सी टू तक जाता है, ठीक है। मैं आप लोगों को समझा देता हूँ चित्र में। यहाँ स्टूडेंट आप लोग देख सकते हैं ये N C E R T book है, ठीक है। इसमें मैंने कहा क्या है, सी चालक सी वन को जब उच्च विभव देते हैं तो चालक जो यहाँ सी वन था जब उसे हम लोग उच्च विभव देते हैं, यहाँ मैंने एक कंघा लगाया है, सी वन को जब हम लोग उच्च विभव देते हैं तो इसके कारण धन आवेश उत्पन्न होता है। तो इसके कारण देखिए जो धन आवेश ये सब उत्पन्न हो गई है, ठीक है, ये देखिए धन आवेश, ठीक है, उत्पन्न होती हैं और चालक सी वन तथा धनावेश के बीच प्रतिकर्षण बल लगता है। जो चालक सी वन है, ठीक है, और उसके बीच ये धनावेश और चालक सी वन के बीच प्रतिकर्षण बल लगता है। अभी मैं आप लोगों को मैंने जो चित्र बनाया है उससे भी समझा दूंगा, ठीक है। प्रतिकर्षण बल लगता है रबड़ या सिल्क की डोरी से आवेश सी टू तक पहुंचता है। ये जो रबड़ या सिल्क की डोरी है, ये रबड़ या सिल्क की जो डोरी है, ये इसके कारण जब ये नाचता है तो ये सी टू पर पहुंच जाता है। यहाँ सी टू है, ठीक है, और सी टू पर जब पहुंच जाता है तो इसका संपर्क किससे है, ये आप लोगों का क्या है, खोखला एक गोले से है, ठीक है। खोखले गोले से जब इसका संपर्क है तो वो जो है आवेश खोखले गोले पर पहुंच जाता है। ये जो मैंने प्लस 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 लिखा है ये खोखले गोले पर पहुंच जाता है, क्या, जो आवेश है, ठीक है। तो ये एस पर इकट्ठा हो जाता है, जो एस गोला है इस पर इकट्ठा हो जाता है। और एक ऐसा समय आता है जब बहुत ज़्यादा हो जाता है तो लगातार इकट्ठा होने के कारण आवेश हवा में जाने लगता है। जब बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो ये आवेश लीक हो जाता है और हवा में चला जाता है, ठीक है, तो हवा में जाने लगता है। इससे बचाने के लिए, इससे मतलब हवा में बचाने के लिए, इसके लिए हम लोग एक स्टील का आवरण लगा देते हैं। इस पर हम लोग एक स्टील का आवरण लगा देते हैं, इसके अंदर नाइट्रोजन गैस भरी होती है। वो जो स्टील का आवरण होता है उसके अंदर नाइट्रोजन गैस भरी होती है, ठीक है। तो अब मैं आप लोगों को अपने नोट से समझा देता हूँ, तब आप लोग और अच्छे से समझ जाओगे। स्टूडेंट समझिए, चालक सी वन को जब उच्च विभव दिया जाता है, चालक जो सी वन है उसे जब हम लोग उच्च विभव देते हैं तो इसके कारण धन आवेश उत्पन्न होता है। जब हम चालक सी टू को, सॉरी सी वन को उच्च विभव देते हैं तो उस पर धन आवेश उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। आवेश जब हम लोग उस पर उच्च विभव होगा तो विभव के कारण आवेश उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है। चालक सी वन, ठीक है, तथा धनावेश के बीच प्रतिकर्षण बल लगता है। जो चालक सी वन है, ठीक है, कुछ इस टाइप से था, ठीक है, कंघी के टाइप का, ठीक है, ठीक है, और आप लोगों का जो धन आवेश है इनके बीच प्रतिकर्षण बल उत्पन्न हो जाता है, ठीक है, प्रतिकर्षण बल उत्पन्न हो जाता है। रबड़ या सिल्क की डोरी से आवेश सी टू तक पहुंचता है। रबड़ या सिल्क की जो डोरी है उससे आवेश सी टू तक पहुंचता है, और जब आवेश सी टू से जब आप चालक सी टू से धन विभव गोला एस पर इकट्ठा होता है, एस जो आप लोगों का एक खोखला गोला था, अभी मैं आप लोगों को समझा दूंगा, इकट्ठा होता है, लगातार इकट्ठा होने के कारण आवेश हवा में जाने लगता है। जब बहुत आवेश हो जाते हैं तो वो लीक हो जाता है, इसलिए वो जो होता है हवा में जाने लगता है। इससे बचाने के लिए एक स्टील का आवरण लगा रहता है, इसके अंदर नाइट्रोजन गैस भरा होता है। उससे हम लोग बचाने के लिए एक स्टील का आवरण लगा देते हैं जिससे नाइट्रोजन गैस भरा होता है, उसके अंदर नाइट्रोजन गैस भरा होता है। मैं आप लोगों को अपने चित्र से समझा दूंगा, समझ जाओगे सब कुछ। जब स्टूडेंट हम लोग सी वन को उच्च विभव देते हैं तो इस पर क्या उत्पन्न होता है, धन आवेश। ये जो धन आवेश है, ठीक है, और धन आवेश और चालक सी वन के बीच क्या होता है, प्रतिकर्षण बल लगता है, और ये धन आवेश ऐसे घूमता रहता है, ठीक है, तब ये धन आवेश सी टू पर जाता है, धन आवेश सी टू पर चला जाता है, ठीक है। चालक सी सी वन से सी टू पर जाता है, ये इसके काफ़ी निकट होते हैं, ठीक है, तो ये काफ़ी इसके निकट होते हैं। तो इस पर सी टू पर जाने के बाद सी टू से पूरे जो आप लोगों का खोखले गोले का आवरण है इस पर चला जाता है और इस पर लगातार जाने के कारण ये क्या होता है, बहुत ज़्यादा आवेश हो जाते हैं, इसलिए ये लीक हो जाते हैं और हवा में चले जाते हैं, ठीक है। तो हवा में जाते हैं, ठीक है। इससे आप लोग देखिए, इससे इसको बचाने के लिए एक स्टील का आवरण, इसके ऊपर हम लोग एक स्टील का आवरण लगा देते हैं, ठीक है स्टूडेंट, एक स्टील का आवरण लगा देते हैं, ठीक है। इससे बचाने के लिए एक स्टील का आवरण लगा देते हैं जिसके अंदर नाइट्रोजन गैस होता है। इसके अंदर जो है स्टूडेंट एक नाइट्रोजन गैस होता है। तो स्टूडेंट ये था आज का हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो वान डे ग्राफ जनित्र। तो आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल पर नहीं आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। ये आप लोग ना बनाना स्टील का, ठीक है, आप लोगों को केवल चित्र ही बनाना है। तो स्टूडेंट फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।